Welcome. Sandalwood tree को चंदन ट्री कहा जाता है और एक एकड़ में अगर इसकी खेती करनी हो तो इसके साथ होस्ट ट्री की रिक्वायरमेंट होती है। यानी जितने आप सैंडलवुड ट्री लगाएँगे उसके डबल होस्ट ट्री लगाने चाहिए। ये ये रिक्वायरमेंट होती है जिससे कि सैंडलवुड ट्री अच्छा पनपता है। अगर आप डबल नहीं लगा सकते तो कम से कम उतने सैंडलवुड ट्री तो आपको लगाने ही चाहिए जितने आप पेड़ लगा रहे हैं। तो एक एकड़ में कम से कम साढ़े तीन सौ सैंडलवुड ट्री लगने चाहिए और साढ़े तीन सौ होस्ट ट्री लगा सकते हैं आप। होस्ट ट्री का मुख्य काम आपको बता दूँ, बेसिक सी जानकारी। सैंडलवुड ट्री अपना खाना खुद नहीं बना पाता है, नहीं ले पाता है ज़मीन से। उसका खाना वो वो दूसरों दूसरों की जड़ से लेता है, तो उसके लिए होस्ट पेड़ लगाए जाते हैं। तो कुछ एग्जाम्पल हैं होस्ट पेड़ के, जामुन ट्री जैसे है, मालाबार नीम, बबूल। आपको होस्ट ट्री का जब चुनाव करना है तो अपने क्षेत्र के हिसाब से करना है कि जहाँ पर जो पेड़ उगते हैं उन्हीं को लगाना है। और एक बात का ख़ास ध्यान रखें कि उनकी उम्र सैंडलवुड ट्री के आसपास या उससे ज़्यादा होनी चाहिए, उन पेड़ों का आप चुनाव करें। कीमत एक बार जान लें ज़रा सैंडलवुड ट्री की। इसका जो गवर्नमेंट प्राइस है, देखिए आपको ना ये गवर्नमेंट चैनल के ही हिसाब से जाना चाहिए, क्योंकि कुछ एक मिथ्य फैला है कि सैंडलवुड ट्री बैन है लगाना, पर ऐसा गलत है, ये बैन नहीं है। पूरे हिंदुस्तान में कहीं भी आप लगा सकते हैं, एक दो राज्य छोड़ के, वो आपको अपने फॉरेस्ट विभाग से बात करना होगा, पर ये बैन नहीं है। सिर्फ इसकी हार्वेस्टिंग आप किसी भी एक राज्य में, किसी एक शहर में भी अपनी मर्ज़ी से हार्वेस्टिंग नहीं कर सकते, पर इसका ये मतलब नहीं कि ये बैन है। आपको हार्वेस्टिंग करने के लिए फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को इत्तला करना होगा, उनको जानकारी देनी होगी कि हम हार्वेस्टिंग करने जा रहे हैं। और गवर्नमेंट चैनल से अगर आप हार्वेस्टिंग करेंगे उनको इन्फॉर्म करके, तो कोई भी रोक टोक, कोई भी परेशानी नहीं होगी। गवर्नमेंट का प्राइस मैं आपको बता दूँ, छः हज़ार से लेकर साढ़े छः हज़ार रुपये पर के जी, जो कि बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि एक सैंडलवुड बारह से पंद्रह साल का जो होता है वो सोलह से चौबीस के जी हार्टवुड प्रोड्यूस करने में सक्षम है, और हार्टवुड की ही कीमत होती है हर जगह। और इसका जो ये प्राइवेट भी बिकता है पंद्रह से बीस हज़ार या उससे ज़्यादा भी, पर मैं ये कहूँगा आपसे, रिकमेंड करूँगा कि आप गवर्नमेंट चैनल के थ्रू ही जाएँ, क्योंकि छः से साढ़े छः हज़ार रुपये के जी कोई कम चीज़ नहीं होती है, और साढ़े तीन सौ पेड़ ही आपको करोड़ों का मतलब मुनाफा करा सकते हैं। तो इसका पूरा अगर आप जानकारी चाहते हैं संख्या डिटेल में, तो इस वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं sign up trending nature dot com, जहां आपको एक अच्छा प्रोजेक्ट रिपोर्ट भी मिलता है साथ में।
सैंडलवुड ट्री की खेती में कितना मुनाफा होता है, इसकी अधिक जानकारी के लिए आप sandalwood farming प्रॉफिट गूगल में जब टाइप करेंगे तो आपको इस वेबसाइट पे जाना है। थोड़ा स्क्रॉल करेंगे।
तो ये देखिए sign up trending nature dot com, ये इसका एक बार यू आर एल देख लीजिए आप, H T T P S. आपको इसी वेबसाइट पे ही जाना है जहां आपको एक अच्छा प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिलेगा और ebook मिलेगी। तो एंटर करने के बाद इस तरह का इंटरफेस आएगा जिसमें आप जिस वेबसाइट में विजिट करेंगे आप, तो यहाँ पर आपको उम्दा जानकारी मिलती है, टेबल ऑफ कंटेंट रहता है, आप यहाँ से सारी इन्फॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। तो इसमें स्पेसिंग से लेकर सारी डिटेल में इंफॉर्मेशन दी है, होस्ट प्लांट की भी, टेम्परेचर रिक्वायर्ड, सब कुछ।
और इसकी डिटेल में जानकारी के लिए आप विज़िट कर सकते हैं वेबसाइट पे, जहाँ पर आपको एक कलरफुल स्टाइलिश ebook मिलती है। बहुत ही ज़्यादा डिटेल में अच्छी उसमें जानकारी दी गई है ebook में, वो भी आप एक बार ज़रूर देखें। और उम्मीद करता हूँ आपको आज का यह वीडियो समझ आया होगा, पसंद आया होगा। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बेहद बेहद शुक्रिया।